मित्र धर्म Hindi Kahani. एक बार मगध के राजा ने अपना राज्यपाट राजकुमार को सौंपकर शेष बचा जीवन धर्म कार्य में लगाने और धर्म यात्राएं करने का निश्चय किया, लेकिन धर्म यात्रा पर जाने से पहले वे चाहते थे कि उनके पुत्र का प्रधानमंत्री कुशल और योग्य होने के साथ साथ धर्म के मर्म को भी समझता हो, ताकि राज्य पर कोई भी विपत्ति आने पर प्रधानमंत्री के धर्म का पालन करते हुए वह अपने राजा को सही राय दे सके। परीक्षा लेने के लिए राजा ने अगले दिन ही राज्य में यह घोषणा करवा दी कि वे राजकुमार को देश निकाला दे रहे हैं और जो भी राजकुमार का साथ देगा उसे भी मृत्युदंड दिया जाएगा। खबर पूरे राज्य में आग की तरह फैल गई। राजकुमार के तीन घनिष्ठ मित्र थे जो राजकुमार के लिए अपनी जान पर खेल जाने का दावा करते थे, परंतु राजकुमार जब अपने मित्रों से मिलने गया तो उनमें से दो मित्रों ने मिलने से भी मन कर दिया। तीसरा मित्र बोला, मित्र, मैं बचपन से अब तक तुम्हारे हर सुख दुख में साथ रहा हूँ। इस दुख की घड़ी में भी मैं तुम्हारे साथ हूँ और तुम्हें जहाँ भी मेरी आवश्यकता होगी मैं तुम्हारे साथ खड़ा रहूँगा, लेकिन मैं एक बार राजा से मिलकर कुछ बातें करना चाहता हूँ। अगले दिन राजकुमार का तीसरा मित्र राजमहल पहुंचा और और बड़ी ही विनम्रता से उसने राजा से पूछा, महाराज, आखिरकार राजकुमार ने ऐसा कौन सा अपराध किया है जो उन्हें देश निकाला दिया जा रहा है? बिना कोई अपराध किए किसी को भी दंड देना उचित नहीं है। राजा ने राजकुमार के मित्र से पूछा, तुम राजकुमार की छोड़ो, अपनी बताओ, तुम राजकुमार का साथ दोगे या नहीं? राजा की बात सुनकर राजकुमार का मित्र बोला, मैं प्राण देकर भी मित्र धर्म का पालन करूंगा। राजा समझ गया कि जो किसी भी परिस्थिति में मित्र धर्म का पालन कर सकता है, असल में वही राज्य के प्रधानमंत्री पद के योग्य हो सकता है। अगले ही दिन राजा राजकुमार को राज्य सौंप कर और उसके मित्र को प्रधानमंत्री पद सौंप कर धर्म यात्रा की ओर निकल गया।